अगर आप uttarakhand van daroga से रिलेटेड तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। इस वीडियो में हम देखेंगे uttarakhand van daroga के विज्ञान पाठ्यक्रम पर आधारित model paper और uttarakhand van daroga से रिलेटेड एक और वीडियो इस चैनल में पहले ही अपलोड हो चुका है, आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वन दरोगा भर्ती से जुड़े जो डाउट्स हैं वो क्लियर कर लेते हैं। जैसे भर्ती डिले तो नहीं होगी, या कोई स्टे तो नहीं लगेगा, या फिर हाई कोर्ट से कोई ऑर्डर आएगा और भर्ती कैंसिल हो जाएगी, या फिर फरवरी तीन एप्लीकेशन क्लोजिंग डेट का वेट कर लेते हैं, फिर सब कुछ सही रहा तो उसकी तैयारी आगे करेंगे। लेकिन लेकिन अगर हम आयोग की वेबसाइट के अनुसार चलें, जिसमें कि वन दरोगा का नोटिफिकेशन दिया गया है और उसमें परीक्षा की जो प्रस्तावित प्रस्तावित महीना दिया गया है वो दिया गया है अप्रैल। और अगर अप्रैल फर्स्ट वीक में आपका एग्ज़ाम होता है तो लगभग आज से केवल नब्बे दिन आपके पास बचे हैं। और आप अगर इन्हीं सवालों में उलझे रहेंगे कि भर्ती प्रक्रिया डिले हो जाएगी या फरवरी तीन तारीख का वेट कर लेंगे, तो आपके हाथ से तीस दिन और निकल जाएंगे फरवरी तीन तारीख तक। और बचे हुए साठ दिन में जो प्रेशर क्रिएट होगा आपके दिमाग में वो आपको पढ़ने नहीं देगा। तो समझदारी इसी में है कि हम आयोग की वेबसाइट के अनुसार चलें, ना कि किसी वायरल वीडियो के अनुसार। हाँ, अगर भर्ती प्रक्रिया में कोई डिले आता है या फिर कोई नोटिफिकेशन आता है आयोग की तरफ से, तो उसकी आपको तुरंत इत्तला कर दी जाएगी और उसी पैटर्न के हिसाब से फिर हम आगे प्रैक्टिस सेट चलाएंगे। देखिए, आप चाहे उत्तराखंड एग्ज़ाम की पहली तैयारी कर रहे हैं, आप पहला एग्ज़ाम दे रहे हैं उत्तराखंड का, या फिर एग्ज़ाम देते देते थक गए हैं, ये PROGRESSIVE GK ADDA WITH SK आपके सिलेक्शन की आखिरी सीढ़ी तक आपके साथ खड़ा रहेगा। तो बने रहिए हमारे साथ PROGRESSIVE GK ADDA WITH SK। तो चलिए uttarakhand van daroga से रिलेटेड इस model paper को हल करते हैं। तो इसका पहला क्वेश्चन है, एक किलोग्राम राशि का वजन है क्वेश्चन मार्क। इसके ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर एक one newton, option B ten newton, option C nine point eight newton, या फिर ऑप्शन नंबर डी नाइन न्यूटन। तो एक किलोग्राम राशि का वजन बताना है, तो इसका सही आंसर है option number C nine point eight newton, एक किलोग्राम राशि का वजन होता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टू। तो इसका क्वेश्चन नंबर टू है, जड़त्व आघूर्ण व कोणीय त्वरण का गुणनफल होता है क्वेश्चन मार्क। तो हमें जड़त्व आघूर्ण और कोणीय त्वरण का गुणनफल बताना है क्या होता है। तो इसके ऑप्शन हमारे पास है, ऑप्शन नंबर ए बल, option B torque, option C कार्य, या फिर ऑप्शन नंबर डी कोणीय संवेग। तो जड़त्व आघूर्ण का जो जड़त्व आघूर्ण व कोणीय त्वरण का जो गुणनफल होता है वो होता है ऑप्शन नंबर बी टार्क। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्ड।
क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास, जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री सेल्सियस से 3 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है? तो हमें आयतन का परिवर्तन बताना क्या होगा। इसके ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होगा, या फिर ऑप्शन बी आयतन पहले बढ़ेगा और बाद में घटेगा, या फिर ऑप्शन नंबर सी आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ेगा, या फिर ऑप्शन डी पानी जम जाएगा। तो 9 डिग्री से अगर 3 डिग्री पानी का टेम्परेचर कर दिया जाए तो आयतन में क्या परिवर्तन होगा ये बताना है। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। इसका क्वेश्चन नंबर फोर है, पानी से भरे बीकर में बर्फ़ तैर रही है, जब बर्फ़ पूर्णतः पिघल जाए तो बीकर में पानी का तल क्या होगा ये बताना है। इसके ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए बढ़ेगा, ऑप्शन बी घटेगा, ऑप्शन सी उतना ही रहेगा, या फिर ऑप्शन नंबर डी पहले बढ़ेगा बाद में घटेगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उतना ही रहेगा। Next question, question number five, जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है और उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है, क्योंकि इसके ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए पानी जमने पर फैलता है, ऑप्शन बी बोतल हिमांक पर सिकुड़ती है, ऑप्शन सी बोतल के बाहर का तापक्रम अंदर से ज़्यादा होता है, या फिर ऑप्शन नंबर डी पानी गर्म करने पर फैलता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पानी जम जमने पर फैलता है। अगर किसी बोतल में बर्फ़ जमी है, पानी भरा है और बर्फ़ जमती है तो बोतल फट सकती है। ऐसा नॉर्मली कांच की बोतल के संग होता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, क्वेश्चन नंबर सिक्स, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ़ पर चलना कठिन है क्योंकि इसके ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए बर्फ़ सड़क से सख्त होती है, ऑप्शन बी सड़क बर्फ़ से सख्त होती है, ऑप्शन सी जब हम अपने पैरों से धक्का देते हैं तो बर्फ़ कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करती, या फिर ऑप्शन नंबर डी बर्फ़ पर सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बर्फ़ पर सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेवन, एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है तब जहाज, तो इसका ऑप्शन आंसर बताना है, जहाज का स्तर क्या रहेगा अगर कोई जहाज नदी से समुद्र में एंटर करता है तो। तो इसका ऑप्शन है ए है हमारे पास, जहाज का स्तर पहले जितना होगा, या थोड़ा ऊपर जाएगा, या थोड़ा नीचे आएगा, या फिर ऑप्शन नंबर डी ऊपर या नीचे होगा जो उस पर पड़े हुए भार पर निर्भर करता है।
तो इसका राइट आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी, जहाज़ थोड़ा ऊपर जाएगा। अगर कोई जहाज़ नदी से समुद्र में प्रवेश करता है तो जहाज़ थोड़ा ऊपर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, लोहे की कील पारे में क्यों तैरती है जबकि यह पानी में डूब जाती है? तो इसके ऑप्शन है हमारे पास, लोहे की पारे में रासायनिक क्रिया की प्रवृत्ति पानी के तुलना में कम होती है। ऑप्शन बी है लोहे का भार पानी से अधिक होता है। ऑप्शन सी है लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे से कम। या फिर ऑप्शन नंबर डी, पारा पानी से भारी है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, पानी का घनत्व अधिकतम होता है क्वेश्चन मार्क। इसके ऑप्शन है हमारे पास सौ डिग्री पर, चार डिग्री पर, जीरो डिग्री पर या फिर माइनस चार डिग्री पर। तो पानी का घनत्व अधिकतम कितने डिग्री पर होता है ये बताना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, चार डिग्री पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है। Next question, question number ten, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा। तो क्या परिवर्तित रहेगा अगर वस्तु की मात्रा बदल दी जाए तो? क्या आयतन अपरिवर्तित रहेगा, या फिर ऑप्शन नंबर बी भार, या फिर ऑप्शन नंबर सी द्रव्यमान, या फिर ऑप्शन नंबर डी घनत्व। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, समुद्र में तैरते बर्फ के टुकड़े का कितना भाग समुद्र की सतह के ऊपर रहता है? तो इसके ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए एक बट्टा नौ, ऑप्शन बी एक बटा दस, ऑप्शन सी एक बटा सिक्स, ऑप्शन डी एक बटा चार। तो इसका राइट आंसर होगा समुद्र में तैरते बर्फ के टुकड़े का भाग कितना भाग समुद्र के सतह के ऊपर रहता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी एक बटा दस भाग समुद्र के ऊपर रहता है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, बर्फ के दो टुकड़े बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं क्योंकि इसके ऑप्शन है हमारे पास दाब अधिक होने से बर्फ़ का गलनांक घट जाता है। ऑप्शन बी है दाब अधिक होने से बर्फ़ का गलनांक बढ़ जाता है। ऑप्शन सी दाब अधिक होने से बर्फ़ का गलनांक पहले घटता है और फिर बढ़ता है। या फिर ऑप्शन नंबर डी दाब और गलनांक में कोई संबंध नहीं है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी दाब अधिक होने से बर्फ़ का गलनांक पहले घटता है और फिर बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हवाई जहाज़ से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है, क्यों? इसका कारण आपको बताना है। इसके ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए वायु दाब में कमी के कारण, ऑप्शन बी वायु दाब में वृद्धि के कारण, ऑप्शन नंबर सी स्याही के आयतन में वृद्धि के कारण, या फिर ऑप्शन नंबर डी अत्यधिक भार के कारण। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वायु दाब में कमी के कारण। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। ऊंचाई की जगहों पर पानी 100 डिग्री सेल्सियस के नीचे के तापमान पर क्यों उबल जाता है? इसके ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण, ऑप्शन बी गुरुत्वाकर्षण कम होने के कारण, ऑप्शन सी पर्वतों पर भारी हवा होने के कारण, या ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये बताना है हमें ऊंचाई की जगहों पर 100 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर क्यों पानी उबल जाता है, 100 डिग्री सेल्सियस से नीचे के तापमान पर क्यों? तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, पानी के बुलबुले के अंदर का दाब जो होगा ये बताना है। इसके ऑप्शन है हमारे पास, वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, ऑप्शन बी वायुमंडलीय दाब से कम होता है, ऑप्शन नंबर सी वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है, या फिर ऑप्शन नंबर डी वायुमंडलीय दाब का आधा होता है। तो साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से कंपेयर करना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है वायु वायु के बुलबुले के अंदर का दाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन में समभारिक उत्पन्न होते हैं? क्वेश्चन मार्क। इसके ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए अल्फा कण, ऑप्शन बी बीटा कण, ऑप्शन सी गामा कण, या फिर ऑप्शन नंबर डी एक्सरे। तो किसके उत्सर्जन से समभारिक उत्पन्न होते हैं ये बता रहे हैं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बीटा किरण। Next question, question number 17, रेडियोधर्मी पदार्थ में किस दौरान कोई परिवर्तन नहीं होता है? तो इसके ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए बीटा उत्सर्जन के दौरान, ऑप्शन बी गामा उत्सर्जन के दौरान, या फिर ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीकरण के दौरान, या फिर ऑप्शन डी अल्फा उत्सर्जन के दौरान। तो रेडियोधर्मी पदार्थ में किस दौरान कोई परिवर्तन नहीं होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी गामा उत्सर्जन के दौरान कोई परिवर्तन नहीं होता है रेडियोधर्मी पदार्थ में। Next question, question number 18, क्वेश्चन नंबर एटीन है, अल्फा बीटा तथा गामा की वेतन नहीं होगा, ये वेधन होगा। वेधन शक्ति अपने आरोही क्रम में किस क्रम में होती है? इसका ऑप्शन नंबर ए है alpha beta gamma, option B है gamma beta alpha, option C है बीटा अल्फा गामा, या फिर option number D gamma alpha beta. तो इसका राइट आंसर होगा option number B gamma beta alpha. सबसे ज़्यादा होती है गामा किरण की भेदन क्षमता, और उसके बाद बीटा, उसके बाद अल्फा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। निम्नलिखित में से कौन सा सौर ऊर्जा का स्रोत है? इसके ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए नाभिकीय विखंडन, ऑप्शन बी नाभिकीय संलयन, ऑप्शन सी कृत्रिम रेडियो रेडियोधर्मिता, या फिर ऑप्शन नंबर डी एक्स उत्सर्जन, एक्स किरण उत्सर्जन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी नाभिकीय संलयन जो है वो सौर ऊर्जा का स्रोत है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। निम्नलिखित रासायनिक तत्वों में से किस तत्व की अपनी सभी यौगिकों में ऑक्सीकरण अवस्था समान होती है? इसके ऑप्शन है हमारे पास, option number A carbon, option B fluorine, option C hydrogen, या फिर ऑप्शन नंबर डी ऑक्सीजन। तो निम्नलिखित रासायनिक तत्वों में से किस तत्व की अपनी सभी यौगिकों में ऑक्सीकरण अवस्था समान होती है? इसका राइट आंसर होगा option number B fluorine. Next question, question number twenty one. O F two में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था है क्वेश्चन मार्क। इसके ऑप्शन है हमारे पास, option number A plus two, option B minus two, option C plus one, option D minus one. तो F O O F two में ऑक्सीकरण की ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था बतानी है, तो आपको इसमें ज़्यादा डीप नहीं घुसना है, आपको सीधे सीधे इसका आंसर रट लेना है। तो इसका राइट आंसर होगा option number A plus two. F O F two में ऑक्सीकरण ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था होती है प्लस टू। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। निम्नलिखित में से किस एक ईंधन का मान अधिकतम होता है? तो इसका राइट आंसर है, सॉरी, इसके ऑप्शन है हमारे पास, option number A hydrogen, option B charcoal, option C प्राकृतिक गैस, या फिर ऑप्शन नंबर डी गैसोलीन। तो किस ईंधन का मान अधिकतम होता है ये बताना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोजन। इस ईंधन का मान अधिकतम होता है और ये पॉल्यूशन भी कम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। रेडियम के पृथक्करण में किस खनिज का उपयोग होता है?
तो इसके ऑप्शन है हमारे पास चूना पत्थर, option B pitch blade, option C rutile या फिर ऑप्शन नंबर डी हेमेटाइट। तो रेडियम के पत्थरकरण में किस खनिज का उपयोग होता है? इसका राइट आंसर होगा option number B pitch blende. Next question 24, sodium carbonate सामान्यतः जाना जाता है। इसके ऑप्शन है हमारे पास option number A lime, option B soda या फिर ऑप्शन सी ग्लास या फिर ऑप्शन नंबर डी क्वार्ट्ज। तो सोडियम कार्बोनेट सामान्यतः जाना जाता है, इसका राइट आंसर होगा option number B soda. Sodium carbon carbonate को सामान्यतः जाना जाता है सोडे के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, फोटोग्राफी में स्थायीकरण के रूप में प्रयुक्त होने वाला रसायन है। तो इसके ऑप्शन है हमारे पास option number A sodium sulphate, option B sodium thiosulphate, option C ammonium persulphate या फिर ऑप्शन नंबर डी बोरेक्स। तो फोटोग्राफी में स्थायीकरण के लिए के रूप में प्रयुक्त होने वाला रसायन है, इसका राइट आंसर होगा option number B sodium thiosulphate. Next question, question number 26, अति मुलायम खनिज टाल्क या फिर सोप स्टोन मुख्यतः है, क्या है ये बताना है। इसके ऑप्शन है हमारे पास manganese silicate, option B sodium silicate, option C sodium phosphate या फिर option number D magnesium silicate. तो अति मुलायम खनिज टाल्क सोप स्टोन मुख्यतः है, इसका राइट आंसर होगा option number D magnesium silicate. Next question, question number 25 को 27, बोतल में एल्यूमिनियम की मात्रा लोहे से अधिक है। सॉरी सॉरी ये गलत है, इसका प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये बोतल नहीं होगा, ये धरातल होगा। धरातल में एल्यूमिनियम की मात्रा लोहे से अधिक है, फिर भी एल्यूमिनियम में लोहे से महंगा है, क्यों? तो इसका कारण हमें बताना है। इसके ऑप्शन है हमारे पास एल्यूमिनियम लोहे की अपेक्षा अधिक प्रयुक्त होता है, ऑप्शन नंबर बी एल्यूमिनियम लोहे की अपेक्षा अधिक मिश्रित धातु बनाता है, ऑप्शन नंबर सी एल्यूमिनियम निर्मित उपकरणों की मांग लोहे के उपकरण से अधिक है, या फिर ऑप्शन नंबर डी एल्यूमिनियम उत्पादन की धात्विक विधियां लोहे की अपेक्षा अधिक है। तो इसका सही आंसर भी होगा ऑप्शन नंबर डी एल्यूमिनियम उत्पादन की धात्विक विधियां लोहे की अपेक्षा अधिक है। या इसका प्रोडक्शन थोड़ा महंगा है, एल्यूमिनियम जिस तरीके से निकाला जाता है लोहे की अपेक्षा, इसलिए एल्यूमिनियम महंगा है।
Next question, question number 28, bauxite किसका अयस्क है? काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है। इसका ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए सीसा, option number B aluminium, option number C zinc, या फिर ऑप्शन नंबर डी कॉपर। तो बॉक्साइट किसका अयस्क है ये बताना है। इसका राइट आंसर होगा option number B aluminium. Next question, question number 29, aluminium के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसके ऑप्शन है हमारे पास, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड प्रकृति से एमट्रॉपिक, एम्फोटेरिक होता है, या फिर ऑप्शन नंबर बी एल्यूमिनियम मिलियम प्राकृत में स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, एल्यूमिनियम प्राकृत में स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, या फिर ऑप्शन नंबर सी नाइट्रिक अम्ल एल्यूमिनियम पर कोई प्रभाव नहीं डालता, या फिर ऑप्शन नंबर डी कर्म सांद्र गंधक अम्ल एल्यूमिनियम के साथ एस ओ टू देता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी एल्यूमिनियम प्राकृत में स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। Next question, question number 30, plaster of Paris का रासायनिक सूत्र पूछा गया है। इसके ऑप्शन नंबर ए है C S O four dot five S two O, इसके ऑप्शन बी है two C S O four dot S two O, इसका सेकंड थर्ड ऑप्शन है C S O four two point two S two O, या फिर option number D C S O four point M G O. तो इसका राइट आंसर होगा option number B two C S O four point S two O. Next question, question number 31, Mendel के अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? इसका ऑप्शन नंबर ए है कायिक जनन, ऑप्शन नंबर बी लैंगिक जनन, option number C sorry option number B अलैंगिक जनन, ऑप्शन नंबर सी लैंगिक जनन, या फिर ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा मेंडल के अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? इसका आंसर है क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी लैंगिक जनन। Next question, question number 32, भ्रूण किस में मिलता है? इसके ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए फूल, ऑप्शन नंबर बी पर्ण, ऑप्शन नंबर सी बीज, और या फिर ऑप्शन नंबर डी कली। तो भ्रूण किस में मिलता है ये बताना है। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बीज। दोस्तों प्रैक्टिस सेट थोड़ा लंबा है इसलिए थोड़ा स्पीड में चलना पड़ेगा। तो चलते हैं थर्टी क्वेश्चन नंबर 33, प्रकाश संश्लेषण होता है क्वेश्चन मार्क। इसके ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए न्यूक्लियस में, ऑप्शन नंबर बी माइटोकॉन्ड्रिया में, ऑप्शन नंबर सी क्लोरोप्लास्ट में, या फिर ऑप्शन नंबर डी ऑक्सी ऑक्सीसोम में, पराक्सीसोम में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी क्लोरोप्लास्ट में होता है प्रकाश संश्लेषण।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, लैंगिक जनन से अनुवांशिक विचरण कैसे होता है, ये बताना है। इसके आंसर है हमारे कुछ, इसके ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए जीन के मिश्रण, जीन के सम्मिश्रण से, ऑप्शन नंबर बी क्रोमोसोम में बदलाव से, ऑप्शन नंबर सी जीन के मिश्रण से, या फिर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो, तो लैंगिक जनन से अनुवांशिक विचरण कैसे होता है ये बताना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी डी उपयुक्त सभी, जीन के सम्मिश्रण से, क्रोमोसोम के बदलाव से, जीन के मिश्रण से, इन सभी से होता है अनुवांशिक विचरण। Next question, question number thirty five, AIDS विषाणु के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवाई है, यानी एच आई एड्स के लिए सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाई जाने वाली दवाई है। इसके ऑप्शन है option number A zidovudine, A Z T भी कहते हैं इसे, option number B miconazole, option C nonoxynol nine, option D Virazole. तो इसका राइट आंसर होगा option number A zidovudine, A Z T AIDS विषाणु के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ में लाई जाती है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे, किस सूक्ष्म जीव के द्वारा हेपेटाइटिस बी की बीमारी होती है? तो इसके ऑप्शन है हमारे पास option number A virus, option B protozoa, option number C bacteria, या फिर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option number A virus. Virus के कारण होता है हेपेटाइटिस बी। काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे, निकट दृष्टि दोष का संबंध किससे है ये बताना है। इसका पहला ऑप्शन है फेफड़े, ऑप्शन बी मस्तिष्क, ऑप्शन सी कान, या फिर ऑप्शन नंबर डी आँख। तो निकट दृष्टि दोष का संबंध किससे है ये बताना है। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर है आँख। Next question, question number thirty eight, plasma में जल का प्रतिशत होता है क्वेश्चन मार्क। तो प्लाज्मा में जल का प्रतिशत कितना होता है ये बताना है। इसका ऑप्शन है हमारे पास option number A sixty percent, option B seventy percent, option number C eighty percent, या फिर ऑप्शन नंबर डी नाइन्टी परसेंट। तो प्लाज्मा में जल का प्रतिशत कितना होता है ये बताना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी नाइन्टी परसेंट। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे, एक एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन कितने प्रोटीन लेना चाहिए? यानी कोई काम करने वाली महिला है जो काम करती रहती है, या कोई हाउस वाइफ है, या फिर कोई जॉब करती है नॉर्मली।
तो इसके ऑप्शन है हमारे पास 30 ग्राम इसे प्रोटीन लेना चाहिए, सैंतीस ग्राम इसे प्रोटीन लेना चाहिए, 40 ग्राम इससे प्रोटीन लेना चाहिए या फिर 45 ग्राम इसे प्रोटीन लेना चाहिए। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन 45 ग्राम प्रोटीन लेना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एट फोर्टी, निम्नलिखित में से कौन सा जीव अपनी त्वचा से सांस लेता है? इसके ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए मछली, ऑप्शन बी कबूतर, ऑप्शन सी तिलचट्टा या फिर ऑप्शन नंबर डी मेढक। तो कौन है जो अपनी त्वचा से सांस लेता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी मेढक। चलते हैं 41 पे, रक्त होता है क्वेश्चन मार्क। इसके ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए एक संयोजी ऊतक, ऑप्शन बी एक उपकलित ऊतक, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, या फिर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में कोई नहीं। तो रक्त होता है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एक संयोजी ऊतक। Next question, question number 42, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है क्वेश्चन मार्क। तो लसिका कोशिकाएं किस अंग में बनती है? इसका राइट, इसका ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए यकृत, ऑप्शन बी दीर्घ अस्थि, ऑप्शन सी अग्नाशय या फिर ऑप्शन नंबर डी तिल्ली। तो मानव शरीर के किस अंग में लसिकाएं कोशिकाएं बनती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी दीर्घ अस्थि। दीर्घ अस्थि में लसिकाणिक लसिका कोशिकाएं बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, सूची वन व सूची टू का मिलान करें। तो सूची वन में है हमारे पास सूखा, बेरी बेरी, निशांतता, स्कर्वी। तो देखिए दोस्तों इसमें मिलान करना है, इसके ऑप्शन मैंने आपको नहीं दिए हैं, खाली वो लंबा हो जाता है वीडियो। तो इसके राइट आंसर इन्हीं के सामने लिखे हुए हैं। सूखा रोग होता है विटामिन डी से की कमी के कारण, और बेरी बेरी रिलेटेड है विटामिन बी ट्वेल्व से, निशांतता विटामिन ए से और स्कर्वी विटामिन सी से। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 44, मधुसूदनी इंसुलिन अंतःस्रावक एक। तो मधुसूदनी इंसुलिन के बारे में बताना है, ये अंतःस्रावण है एक। तो इसका ऑप्शन है हमारे पास ग्लाइकोलिपिड है, ऑप्शन बी वसी अम्ल है, ऑप्शन सी पेप्टाइड है या फिर ऑप्शन नंबर डी स्टेरॉल है। तो मधुसूदनी इंसुलिन अंतःस्रावण है एक, क्या है ये बताना है। इसका राइट आंसर होगा पेप्टाइड है। मधुसूदनी इंसुलिन एक पेप्टाइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 45, निम्नलिखित में से कौन सा स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है? तो इसके ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए आम, ऑप्शन बी पपीता, ऑप्शन सी आंवला या फिर ऑप्शन बी बेर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आंवला। आंवला जिसमें विटामिन सी पाया जाता है और ये स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 46, पौधों में पानी ऊपर चढ़ता है तो किससे ऊपर चढ़ता है ये बताना है। इसके ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए वाष्पोत्सर्जन खिंचाव द्वारा, ऑप्शन बी बल द्वारा, ऑप्शन सी आयतन द्वारा, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो पौधों में पानी ऊपर चढ़ता है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वाष्पोत्सर्जन खिंचाव द्वारा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 47। तो क्वेश्चन नंबर 47 है, गांठ कोशिकाएं पाई जाती है क्वेश्चन मार्क। इसके ऑप्शन है हमारे पास option number A root tips में, ऑप्शन बी स्टोमेटा में, ऑप्शन सी ओवेरी में, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो गांठ कोशिकाएं कहाँ पाई जाती है? इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी स्टोमेटा में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 48, कार्क ऊतक की उत्पत्ति होती है क्वेश्चन मार्क। तो किससे होती है ये बताना है। इसके ऑप्शन है हमारे पास option number A periderm, option B phellogen से, ऑप्शन सी फेलोडर्म से, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो कार्क ऊतक की उत्पत्ति कहाँ से होती है ये बताना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी फेलोजन से कार्क ऊतक की उत्पत्ति होती है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पे, स्क्लेरेन्काइमा की भित्ति होती है क्वेश्चन मार्क। तो इसके क्वेश्चन तो इसके ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए कड़ी, option B lignified, option C pectin युक्त, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो स्क्लेरेन्काइमा की भित्ति होती है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी लिग्निफाइड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 50, जल निस्कंदन सबसे मंद होता है क्वेश्चन मार्क। तो किसमें होता है ये बताना है। इसके ऑप्शन है हमारे पास ब्लैक कार्टन मिट्टी में, ऑप्शन बी सैंडी मिट्टी में, ऑप्शन सी रेड मिट्टी में, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो जल निस्कंदन सबसे मंद किसमें होता है ये बताना है। इसका राइट आंसर होगा option number A black cotton मिट्टी में जल निस्कंदन सबसे मंद होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51, परासरण में विसरण होता है क्वेश्चन मार्क। परासरण में विसरण होता है क्वेश्चन मार्क, इसका आंसर बताना है। इसके ऑप्शन है हमारे पास विलायक का, ऑप्शन बी जल का, ऑप्शन सी स्वतंत्र ऊर्जा का, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो परासरण में विसरण होता है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जल का। ये जल है दोस्तों, जल नहीं है।
चलते हैं ऑप्शन नंबर 52 पे। कोशिका में विलय मिलाने पर बढ़ता है क्वेश्चन मार्क। तो दोस्तों इसमें डिटेल में जाने का कोई फ़ायदा नहीं है, सीधे आपको इसके क्वेश्चन रटने हैं, क्वेश्चन के साथ उसके आंसर रट लेने हैं, क्योंकि आप डीप में जाएंगे तो बहुत ज़्यादा डीप हो जाएगा। तो इसके ऑप्शन है हमारे पास T P, option B D P, option C O P या फिर ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। तो कोशिका में विलय मिलाने पर बढ़ता क्या है ये बताना है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी ओ पी। चलता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 53। दोस्तों ये क्वेश्चन जो है सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये पिछली परीक्षा में पूछे गए क्वेश्चन है, उन्हीं से एक प्रैक्टिस सेट जो है बनाया गया है। तो 53 क्वेश्चन है, डी पी डी किसके बराबर होता है? इसके ऑप्शन है हमारे पास O P into T P, option B O P plus T P, option C T P minus O P या फिर option D O P minus T P. तो इसका जो भी आंसर है वो आंसर आपको रट लेना है और इसका राइट आंसर है option number D O P minus T P D P D के बराबर होता है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 54 पे। क्लोरोफिल का प्रारंभिक पदार्थ है क्वेश्चन मार्क। इसके ऑप्शन है हमारे पास tryptophan, option B carotene, option C A और बी दोनों, या फिर ऑप्शन नंबर डी क्लोरोफिलाइड। तो क्लोरोफिल का प्रारंभिक पदार्थ क्या है ये बताना है। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी क्लोरोफिलाइट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पे। एन एस थ्री मुक्त होती है क्वेश्चन मार्क। तो इस ऑप्शन है हमारे पास सी I am से, ऑप्शन बी अंधकार श्वसन से, ऑप्शन सी प्रकाशीय श्वसन से, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो एन एस थ्री मुक्त होती है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी प्रकाशीय श्वसन से एन एस थ्री मुक्त होती है। Next question, question number 56, निम्न में से किसका संतुलन बिंदु अधिकतम है? तो इसके ऑप्शन है हमारे पास सी थ्री पौधे, ऑप्शन बी सी थ्री पौधे, ये ऑप्शन है यहाँ पर रिपीट हो गया है, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, और ऑप्शन नंबर डी एन में से कोई नहीं। तो निम्न में किसका संतुलन बिंदु अधिक होता है ये बताना है। इसका राइट आंसर है option number B C three पौधे। Next question, question number 57, तत्व जो समुद्री पौधों के लिए आवश्यक है। तो इसके ऑप्शन है हमारे पास option number A zinc, option number B sodium, option number C सोना, या फिर ऑप्शन नंबर डी चांदी।
तो तत्व जो समुद्री पौधों के लिए आवश्यक होते हैं क्या होते हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सोडियम समुद्री पौधों के लिए आवश्यक होते हैं। ये सोना चांदी आवश्यक नहीं होते हैं, ये सो, सोना चांदी जो है ज़मीनी ज़मीनी इंसान के लिए आवश्यक होते हैं, समुद्री पौधों के लिए सोडियम आवश्यक होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58, पौधों द्वारा अवशोषित नाइट्रोजन क्वेश्चन मार्क। तो पौधों द्वारा अवशोषित नाइट्रोजन के बारे में बताना है। इसका ऑप्शन है नाइट्रोजन में परिवर्तित हो जाती है, ऑप्शन नंबर बी अमोनिया में मिलती है, ऑप्शन सी ऑक्सीजन के साथ संयुक्त हो जाती है, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो पौधों द्वारा अवशोषित नाइट्रोजन का क्या होता है बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीजन के साथ संयुक्त हो जाती है। Next question, question number 59, परजीवी पौधों का एक उदाहरण जो कि वस्तुतः अधिपादप भी होता है, ये अधिपादप में भी होता है, होता है का प्रिंट है। तो इसका ऑप्शन है हमारे पास Viscum, option B Cuscuta, option C Rafflesia, option number D इनमें से कोई नहीं। तो परजीवी पौधों का एक उदाहरण जो वस्तुतः अधिपादप में भी होता है का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए विस्कम, विस्कम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60। तो क्वेश्चन नंबर 60 और आखिरी क्वेश्चन है, तो ये है पौधों का कंडक्टिंग ऊतक होता है क्वेश्चन मार्क। तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए लम, ऑप्शन बी जाइलम, ऑप्शन सी फ्लोएम, या फिर ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों। तो पौधों का कंडक्टिंग ऊतक क्या होता है ये बताना है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए लम, ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर बी जाइलम, ये दोनों, यानी कि ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों। तो दोस्तों इसी के साथ वंन दरोगा का ये प्रैक्टिस सेट समाप्त होता है। तो बने रहिए हमारे साथ अगली वीडियो में। Thanks for watching PROGRESSIVE GK ADDA WITH SK.